Akola twenty four news में मैं नेहा शेख आपका स्वागत करती हूँ। बार्सीटाकली तालुका के महान गांव के काटेपुर्णा प्रकल्प में पचास टक्के पानी का साठा जमा हुआ है। अस्सी टक्के होने पर ही नदी में पानी छोड़ा जा सकता है। बार्सीटाकली तालुका के महान गांव में काटेपुर्णा प्रकल्प मौजूद है, जहां से अकोला, मूर्तिजापुर और बहुत से ग्रामीण क्षेत्रों में पीने के लिए पानी पहुंचाया जाता है। इस साल अभी तक हुई बारिश में महान डैम के अंदर पचास टक्के पानी का साठा जमा हुआ है। हमारे चैनल के प्रतिनिधि और कैमरामैन ने जब वहां पर जाकर खबर ली तो वहां के प्रकल्प अधिकारी मनोज पाठक साहब ने बताया कि अभी फिलहाल डैम में मौजूद पचास पानी का साठा जमा हुआ है और अगर इसमें अस्सी टक्के पानी जमा हो जाता है तब हम नदी के अंदर पानी छोड़ते हैं और डैम के गेट खोलते हैं। हमारे प्रतिनिधि ने जब उनसे पूछा कि अगर आप गेट खोलते हैं तो ग्रामीण इलाकों के नागरिक जो नदी के किनारे रहते हैं उन्हें कैसे पता चलता है, तो उन्होंने बताया कि हम व्हाट्सएप और महसूल विभाग, पुलिस प्रशासन द्वारा इन लोगों को पहले आगाह कर देते हैं, उसके बाद गेट से पानी छोड़ते हैं। पानी का साठा काटेपुर्णा डैम में जमा होने से अकोला वासियों की पीने की पानी की समस्या हल हो जाएंगी, ऐसा अनुमान जताया जा रहा है। देखिए काटेपुर्णा डैम महान से कैमरामैन गुफरान शेख के साथ हमारे प्रतिनिधि इरफान अहमद शेख की रिपोर्ट।
फोर न्यूज़ में आपका स्वागत है। और अभी हम मौजूद है आ, महान के काटेपुर्णा प्रकल्प में, जहां पे आपको हम बताएंगे कि ये करीबन पचास टक्के इसके अंदर पानी भर चुका है, जहां से अकोला वासियों को पीने के लिए पानी मुहैया कराया जाता है। लेकिन अभी फ़िलहाल में यहाँ पे पानी का साटा बढ़ चुका है, इसलिए अकोला वासियों को पानी की कोई कमी नहीं जाएगी, ऐसा हम आप सभी लोगों को कहते हैं। और दूषित पानी आपको नहीं पीना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे पानी का साटा अभी पचास टक्के बढ़ चुका है। इसी तरह से हम देखेंगे कि यहाँ पे जो हमारे पाठक साहब हैं, मनोज पाठक, उनसे मुलाकात करेंगे और उनसे पूछेंगे कि ये पानी कब तक के पुर सकता है, या यहाँ पे और बारिश बाकी है तो इसमें और साटा बढ़ बढ़ता है या नहीं। जैसे यहाँ पे इन्होंने पुलिस प्रशासन को एक पत्र देकर आह्वान जारी किया है, जो ग्रामीण इलाके के लोग हैं वो अलर्ट रहे, क्योंकि ये पानी छोड़ना चाहते हैं। तो इसी तरह से हर एक जो ये नदी के हिस्से में आते हैं, इस नदी के किनारे से रहते हैं ग्रामीण इलाके वाले, उनको अलर्ट कर दिया जाता है और अलर्ट करने के बाद में यहाँ से पानी छोड़ा जाता है। हम मिलते हैं हमारे मनोज पाठक साहब से। इसी तरह से ये वाटर इंटेक वेल है, जहाँ से ये बड़े बड़े गेटों को, जो दस गेट यहाँ पे लगे हैं, इन बड़े बड़े गेटों को यहाँ से खोला जाता है और यहाँ से पानी बाहर निकाला जाता है, गेट छोड़े जाते हैं। इसी तरह से इस डैम के अंदर कितना पानी यहाँ पे मौजूद है उसको दर्शाने के लिए यहाँ पे एक लेवल लगाई गई है। इस लेवल को आप देख सकते हैं कि डैम के अंदर कितनी मात्रा में पानी यहाँ पर जमा है वो यहाँ पे दर्शाता है। इसी तरह से ये बड़े बड़े व्हील लगे हैं यहाँ पे, ये व्हील से इसको छोड़ा जाता है। यहाँ से आप देख सकते हैं ये व्हील है जिसके ज़रिए आप लोगों को ये बताया जाता है कि हम पानी छोड़ रहे हैं। ग्रामीण इलाकों के अंदर बताया जाता है कि आप अलर्ट रहो, जो नदी किनारे वाले हैं उनको वहाँ से हटा दिया जाता है पुलिस प्रशासन द्वारा और उसके बाद में ये गेट उठाए जाते हैं। आइए हम मिलते हैं, हमारे साथ मौजूद है हमारे मनोज पाठक साहब। सर, सबसे पहले आप ये बताइए कि इसके अंदर जो साठा जमा हुआ है सर, अभी तक कितना हुआ?
आज अपने महान डैम में उनचास परसेंट पानी जमा हुआ है ये बारिश में।
हाँ हम्म अभी उनचास परसेंट हुआ।
और पिछले दो तीन दिनों से जो काटेपुर्णा डैम के पानलोट क्षेत्र में जो अच्छी बारिश हुई उस उस वजह से पानी अच्छा जमा हुआ है।
हम्म अच्छा, तो सर ये पानी कितने परसेंट जमा होने के बाद में आप यहाँ से पानी छोड़ते हैं सर?
रिजर्वायर ऑपरेशन शेड्यूल के अनुसार हमें इकतीस जुलाई तक अस्सी परसेंट तक पानी रखने की आदेश है और उसके ऊपर जो पानी आएगा वो नदी में छोड़ दिया जाएगा।
अच्छा अच्छा हम्म हम्म अच्छा सर, जब नदी में पानी छोड़ते हैं तो ग्रामीण इलाके लगते हैं सर, तो उनको आप अलर्ट करते हो?
जी हाँ, अपन पुलिस प्रशासन और महसूल विभाग को जानकारी देकर अपने गेट खोले जाते हैं।
अच्छा अच्छा
और दूसरी व्हाट्सएप के ज़रिए जो नदी काट के जो सरपंच, पुलिस पाटिल और जो नागरिक लोग हैं उनको अपन व्हाट्सएप के ज़रिए भी माहिती देकर हर बार में लोगों को बताते हैं।
अच्छा हम्म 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 अच्छा अच्छा सर, यहाँ से जो अभी ये वन पचास टक्के पानी इसमें साठा जमा है सर, तो क्या ये अकोला वासियों के लिए पानी पुर जाएगा सर साल भर के लिए?
हाँ, पानी तो पुर जाएगा, लेकिन हर इंसान ने थोड़ी काट कसर करके बचत करके अगर पानी इस्तेमाल किया तो अच्छा रहेगा।
बिल्कुल। हाँ सर, हर एक के घर में अभी ग्रामीण इलाकों के अंदर भी जो है तो, और akola city के अंदर भी जो है तो हर एक के घर में बोर भी है सर, तो क्यों ना ये लोग अपना बोर का वापर अदर पानी के लिए करें और ये पीने के लिए करे, तो पानी पुर सकता है सर।
हाँ हाँ, पानी तो पुरेगा ही, लेकिन कैसा है, पानी अगर डैम का हो या कुएं का हो या बोर का हो, पानी पानी है और उसका जो इस्तेमाल है अगर काट कसर करके करेंगे तो अपने को भविष्य में कोई परेशानी नहीं उठानी पड़ेगी।
हाँ अच्छा बिल्कुल बिल्कुल। नहीं सर, देखा जाता है कि अक्सर जगह पानी की पाइपलाइन फूट जाती है सर, पानी बहुत सारा वेस्टेज जाता है वहाँ पे।
हाँ हाँ
आपके जो ये महानगर पालिका के बोलो कि वो कर्मचारी वहाँ नहीं पहुँचते तब तक के लिए सर वो पानी बहता है, तो इन्होंने क्या कुछ करना चाहिए महानगर पालिकाओं ने सर?
हाँ हाँ। नहीं, वैसे तो पूरी सिस्टम पर वो नज़र बनाए हुए रहते हैं और एक्सीडेंटली अगर कहीं फूट जाती है तो हमारे महानगर पालिका के कर्मचारी या कोई भी कर्मचारी तक जब तक बात नहीं पहुंचेगी तो तब तक तो पानी वेस्टेज जा, जाएगा ही।
सर, यहाँ से akola city को ही पानी पहुँचता है या अदर और इलाकों में?
नहीं, यहाँ से महान डैम से अकोला शहर, मूर्तिजापुर शहर और चौसठ खेड़ी ग्रामीण पानी पुरवठा योजना है और M I D C, Akola M I D C को पानी यहाँ से मिलता है।
अच्छा। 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 अच्छा, Akola M I D C को भी यहाँ से ही पानी जाता है सर।
हाँ हाँ
तो अकोला एम I D C में भी पानी का बहुत सारा वेस्टेज होता है सर, मिलों के अंदर में देखा गया। तो सर उनको क्या कहना चाहेंगे आप पानी बचाने के लिए?
हाँ। नहीं, अब उनके भी हर तरीके से पानी बचाने के उपाय चालू रहते हैं।
अच्छा।
रिसाइकल करके वो भी पानी बचा सकते हैं और वो उस तरह से उनके भी प्रयास जारी है अभी।
बिल्कुल। अच्छा सर, इसी तरह से अभी बारिश बहुत सारी बाकी है, तो यहाँ पे कितने टक्के बढ़ने की संभावना है सर?
नहीं, हमारी तो उम्मीद है कि ये महान डैम हंड्रेड परसेंट भरेगा ही, यही उम्मीद जताते हुए अपने को सबको चलना है।
अच्छा। अच्छा, तो हमारे चैनल के माध्यम से आप दूसरे ये जो लोग देख रहे हैं हमारे, तो इनको क्या मैसेज देना चाहेंगे?
हाँ, नहीं, चैनल के माध्यम से मैं ये बताना चाहूँगा कि महान डैम से जब पानी छोड़ा जाएगा तो आपको हर तरह की जानकारी दे दी जाएगी प्रशासन द्वारा।
अच्छा।
तो प्रशासन को सहकार्य करके अपनी जानो माल का नुकसान ना होते हुए सबको मदद करे।
तो ये थे हमारे मनोज पाठक साहब, प्रकल्प अधिकारी। तो यहाँ से हमने आपको जितना इन्होंने यहाँ से एक मैसेज दिए हमारे चैनल के माध्यम से, तो आप उस पर ध्यान दें। और अगर आपको अलर्ट का इशारा मिलता है तो जो नदी काट के इलाके के जो लोग हैं नदी किनारे के, तो वो अपनी जान और माल को बचा के वहाँ से निकल जाए। akola twenty four news के लिए कैमरामैन गुफरान शेख के साथ इरफान अहमद शेख।